पार्टनर खुद आकर मांगेगा माफी। मित्रों, एक ऐसा उपाय, एक ऐसा टोटका जिसे आप कर लें। जो कोई भी इंसान आपसे नाराज है, रूठ गया है, आपकी परवाह नहीं करता, कदर नहीं करता और नाटक करता रहता, आपसे दूर जा रहा है, दिखावा हो या असलियत हो, आपको उसे बांध कर रखना है, अपने करीब रखना है, चाहे वो लड़का हो या लड़की, यानी स्त्री हो या पुरुष, शादीशुदा जोड़ा हो या pati_patni हो, कोई दोस्त भी हो, मित्र भी हो, लड़की मित्र हो, लड़का मित्र हो, कोई भी हो, इस उपाय को कर लेना। जोड़े में रख देना दो लोग, बिल्कुल बताए गए तरीके से, और फिर देखें कैसे वो सामने वाला इंसान आपसे आकर चिपक जाएगा। कहने का अर्थ छूट नहीं पाएगा पूरे जीवन, चिपका रहेगा आपसे, सिर्फ आपकी कद्र करेगा, दिन रात सिर्फ आपके बारे में सोचेगा, आपके लिए तड़पता रहेगा, बेचैन हो जाएगा। बहुत सरल उपाय है, बस बताए गए तरीके से इसे कर लें और आप देखेंगे सामने वाले इंसान को कैसे वो आपके लिए बेचैन होता है, तड़पता है और खुद आपसे आकर मिलेगा, आपसे मिन्नतें करेगा, माफ़ी मांगेगा, तड़पेगा आपके लिए। जब तक आप उसे माफ़ नहीं कर दोगे, आपका पीछा नहीं छोड़ेगा, दिन रात बस आपके पैरों में गिरने के लिए उतारू रहेगा। आपने क्या करना, इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं। उपाय को शुरू करने से पहले विशेष तौर पर एक बात ध्यान रखें, महिलाएं अगर इस उपाय को कर रही हैं, बाल खुले रखें उपाय को करते समय, बाकी बांध कर रखें, कोई दिक्कत नहीं है। अगर इसे पुरुष कर रहे हैं तो अपने बालों पर हल्का सा पानी लगा लें। कहने का अर्थ है हाथों को हल्का सा गीला करें, एक बार बालों पर फेर, यानी सर पर फेर। अब क्या करना है आपने, एक स्थान पर बैठेंगे आप, स्वच्छता की हालत में बैठे हैं, हाथ मुंह पैर अपने धो लें, या आपने स्नान किया है तो बहुत अच्छी बात है। एक स्थान पर बैठे, कोई भी कपड़ा आसन बिछा लें, उस पर ही बैठें। दिशा अपनी रखें पूर्व की, ईस्ट की ओर मुख करके आपने बैठना है, जिस ओर से सूर्य उदय होता है। अब आपने क्या करना है, जब आप बैठ गए अपने साथ, जैसा कि बताया, दो लौंग आपने रखनी है। दोनों लौंग साबुत होनी चाहिए, अखंडित होनी चाहिए, टूटी हुई नहीं होनी चाहिए। दोनों लौंगों के साथ आपने एक पीले रंग का धागा लेना, बहुत अधिक बड़ा नहीं, पाँच सात इंच का धागा लेना। लौंग छोटी सी होती है, उस हिसाब से धागा भी।
आपने दोनों लौंग रखनी है। दोनों लौंगों में ध्यान दें, मोटा भाग जो है एक लौंग का नीचे की ओर होगा, एक लौंग का ऊपर की ओर। वो आपकी मर्जी है आपने कैसे रखना। एक नीचे की ओर होगा तो दूसरा ऊपर की ओर, एक ऊपर की तरफ होगा तो दूसरा नीचे की ओर। दोनों लौंगों को अपने सामने रख दें। अब ध्यान देने वाली बात यह है, दोनों लौंग जमीन पर रखेंगे, आप किसी वस्तु के ऊपर नहीं रखेंगे, क्योंकि ये वश में करेगा सामने वाले को। अगर ये वशीकरण उपाय नहीं होता तो ये किसी वस्तु पर रखा जाता। वशीकरण उपाय है ज़मीन पर रखेंगे, यानी जहाँ बैठे हैं कोई वस्तु आपने लगानी नहीं है, कोई कपड़ा, कोई कागज़, कुछ आपने बिछाना नहीं है, सीधे ज़मीन पर रखना। इसके बाद आपने क्या करना है, अपने उल्टे हाथ की जो आपकी तर्जनी उंगली है, जो इंडेक्स फिंगर है, अंगूठे के साथ वाली, वो इस पर छुला देनी है। दोनों लौंगों पर ऊपर से रख दें, चिपकी हुई लौंग है ऊपर से रख दें, छुला दें बस। आंखें बंद करें, उस इंसान को जिसके लिए आप ये उपाय कर रहे हैं विचारें और बोले ये मंत्र, ओम श्राय श्राय अमुक वश्य फट स्वाहा। अमुक के स्थान पर उस व्यक्ति का नाम लें, मुख्य नाम, पहला नाम आपने लेना है। मंत्र को छह बार बोलेंगे। अब आपने क्या करना है, आंखें खोलें, दोनों लौंगों को उठाएं, इसी अवस्था में उठानी है। उल्टी वाली लौंग जिसका नीचे मोटा भाग है नीचे ही रहेगा, इसका ऊपर ऊपर ही रहेगा। धागा जो आपने लिया है वो इस पर लपेटें। कितनी बार? सात बार आपने लपेटना है और एक गांठ लगा देनी है। बस धागा जितना रहता है उसमें रहने दें, तोड़ना नहीं है। अब आपने लौंग का जोड़ा घर से बाहर निकल कर अपने घर से दाईं ओर सीधे हाथ की तरफ कहीं भी एक स्थान पर जहां आपका दिल करे, चाहे घर के बगल में ही रख दें, कहीं भी ज़मीन पर छोड़ कर आ जाए। ये आपने उपाय कर लिया। बस दो से तीन दिन के भीतर वो इंसान तड़प कर आपके पास आएगा, बेचैन होकर आपके पास आएगा, गिड़गिड़ाएगा, रोएगा आपके साथ और उम्र भर करेगा आपकी गुलामी। तो अब आज्ञा मित्रों, फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में एक ऐसे ही शक्तिशाली उपाय के साथ। अपना ख्याल रखें, खुश रहें। नमस्कार।